श्रीनाज्य गुरुषी कॉला कादेश, माभगवती कॉला कादेश, श्राची वाले भैरभ बाबा को अलग आदेश, आप सभी को आदेश आदेश, एक समय था, जब मैं नई नई चीजों पर हमेशा अध्यान करता रहता था, सुस्ता तक कहीं से कुछ नया मिल जाए, उसी क्रम में मैं एक सादक से मिला, और उस सादक ने मुझे एक मंत्र दिया तंत्र बताते हैं, यंत्र बताते हैं, लेकिन उसमें से कुछ ऐसा तंत्र मंत्र और यंत्र रहता है, जो आपको आजीवन याद रहता है, तो उस सादक से मेरा यही जुडाव रहा, कि उस मंत्र के चलते, मुझे जो अनुभूती हुई, वो अदृत्ति थी, वो उसके बहुत सुनके रखा है, आउट अफ बाड़ी एक्सपिरियंस, एस्ट्र प्रोजेक्शन, एस्ट्र ट्रेवल, तो एस्ट्र ट्रेवल हाइस्ट्र ट्रेवल होता है, जिसमें आप स्वाइक्छा से अपने शरीर को छोड़ करके, और आप घूमने चले जाते हैं, जो शंकरा जरूरी और महत्वपूर्ण बाती है, कि अगर आप लोग इसको ट्राई भी करते हैं, ठीक है, तो अपने लेफ्ट हैंड के रिंग फिंगर में एक सिल्वर की अंग उठी डाल के रखिएगा, ठीक, उसका ये कारण है कि जब आप आप आउट अफ बाड़ी अगर आपका स सक्सेस हो जाता है, और आप शरीर के बाहर एक कोड से जुड़े रहते हैं, जब आप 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 बाड़ी जाते हैं, तो शरीर मृत्यों और आप बाड़ी में अंतरवस इतना है कि मृत्यों के समय शरीर को आत्मा पूरी तरीके से छोड़ती है, लेकिन आप बाड़ी एक्स मृत्तियों को छोड़के आत्मा निकलती है तो जब आप इस पतले से कॉट से जुड़े रहते हैं और आप जब आसपास की चीजों को देखते हैं तो अगर कोई उस वक्त आ करके आपको टोक दे हिला दे तो वह कॉट कट जाएगा और आपके मृत्तियों हो सकती है इसलिए वो ना हो उसके चलते एक बंधन के तौर पे लेफ्ट हैंड के रिंग फिंगर में आप जब भी मेडिटेशन भी करें तो एक अंगुठी पहन लिया कीजिए इसके आगे मेरा experience क्या था out of body experience में मेरा experience यह था कि एक महान भाव ने मुझे एक मंत्र दिया मैंने विश्वास के साथ उसको जापा मैं एक symbol था ठीक है वो मेरा अपना था उसके उपर मैंने अपने दोनों हाथ रख्या और उस मंत्र से महाकाल और महाकाली को याद करने लगा थोड़ी देर बाद मेरे साथ ऐसा हुआ कि मुझे लग रहा था कि मैंने अपने शरीर को छोड़ करके अपने चरीर के ओपर हूं करीब डेर से दो हाथ ऊपर यह पहली वार और जब वह उपर था तो शरीर के जितने कष्ट भी होता है ने तब भी शरीर में बहुत सारा कस् होती है लेकिन जैसे ही आप out of body experience में जाते हैं ये सारी चीजे रुख जाती है ठीक है वो मतलब जो experience करता है जैसे उर्दू में कहवत है कुछ चीजे ऐसी है जो मैं समझ सकता हूं लेकिन समझा नहीं सकता उसको तदफुफ उसका मतलब होता है कि वो चीज जो मुझे समझ में तो आ रही है लेकिन मैं आपको समझा नहीं सकता हूं जैसे अगर आप ब्रह्म्म से एकाकार हो जाते हैं तो वो जो feeling आती है वो आप समझ सकते हैं लेकिन आप आप किसी को समझा नहीं सकते तो मंत्र क्या है देखो आप जिसको भी मानते हो उसकी प्रतिमा या मूर्ति या तस्वीर को सामने रख करके यह किसी एक संगठन का बीज मंत्र भी है उनसे है मुझे मिला था मैं उनका नाम नहीं लूँगा ठीक है मंत्र है ओम सचिता नंद पर पुरुषोत्तम परमातमा श्री भगवती समेता श्री भगवते नमहा ठीक है ओम सचिता नंद पर ब्रम्हा पुरुषोत्तम परमातमा श्री भगवती समेता श्री भगवते नमहा ओम सचिता नंद पर ब्रम्हा पुरुषोत्तम परमातमा श्री भगवते नमहा तो इसमें क्या है ओम तो ओम तो युनिवर्सल साउंड है इससे ही सब कुछ बना है सथ चित और आनंद यह तीन क्वालेटी होते हैं परब्रह्म के मतलब जो डिवाइन है जिससे सब कुछ निकला सथ का मतलब होता है वह जिसका कोई आकार ना हो लेकिन फिर भी वह हर जगा है उसको सत्त कहते हैं चित का मतलब होता है कॉंशेसनेस वह ज्यान वह जो सब कुछ जानता हो ठीक है और आनंद का मतलब होता है जब आप उस चीज को अनुभूती करते हैं कि आप भी उस परब्रह्म के एक भाग है ठीक है और परब्रह्म का मतलब परब्रह्म होता पुरुशोत्तम होता है परमात्मा जो सबसे ताकतवर आत्मा है श्रीभगति मतलब रु सबस्सक्राइब होगी और एक भग्olieवान होंगे तो श्रीभगवती समेत मतलब भगवती के साथ श्रीभगवते जो भगवान हैं उनको नमन श्रीज़िता-नंदपर-ब्रह्मह the पुरुशोत्तम परमातमा, श्री भगवती समेता, श्री भगवते नमा, ये मंत्र मेरे लिए काम कर गया था, ठीक है, और मैंने इसी मंत्र से out of body experience किया है, आप लोग भी महाकाल और महाकाली को साक्षी मान, उनको सामने देख करके, उनकी तस्वीर पर हाथ रखेगा, और इस मंत्र को जापिएगा, मेरा विश्वास है कि आप लोग भी out of the body experience की पहली जलग तो इस मंत्र से पा सकते हैं, out of body और astral traveling पे और वीडियो में आगे बनाऊगा, लेकिन primary stage यही है, इसको जरूर बनाईए, अच्छा, आप लोग में से बहुत लोग पूछते हैं कि आसन मंत् WhatsApp का basic group है, उसका नीचे आप देखेगा कि उसका link दिया हुआ, उसमें आप जुड सकते हैं, यह सब जानने के लिए, भूत प्रेतों से बात करने की बहुत इक्छा है, तो मेरा किताब है, Handbook for Paranormal Investigator, Amazon Flipkart, पूरे विश्वम है, यह हर जगा मेंता है, इसके अलावा, मुझस प्रूद्रनाद सर्च कीजिएगा, तो आपको मेरी profile में लेगी, उससे आप उससे call देखे बात कर सकते हैं, मा भुवति और प्रब्रम्ह, आप लोगों की सदय व्रक्षा करें, और आप लोगों को तुच्छ से उसकोंटी का सादक बने, ऐसी मेरी कामना है, आप सभी को आ अँछ अप बोड़ और आप ह्रो react